भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद यानी आई सी आर ने किसानों की इनकम डबल और उससे ज़्यादा होने वाली एक रिपोर्ट जारी की है। इसमें देश भर के पिछहत्तर हज़ार किसानों का उदाहरण दिया गया है। इस रिपोर्ट को जारी करके इतरा रहे आई सी आर को अपनी एक, एक टीम केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर के गृह प्रदेश भी भेजनी चाहिए, जहां आजकल लहसुन की खेती करने वाले किसान बेहाल हैं। वो सिर्फ पाँच से आठ रुपये प्रति किलो के रेट पर लहसुन बेचने को मजबूर हैं। वहीं महाराष्ट्र में प्याज की खेती करने वाले किसान अभी कम दाम की मार से उभरे भी नहीं थे कि मध्य प्रदेश में लहसुन उत्पादकों में हाहाकार मच गया है। उनकी लागत भी नहीं निकल पा रही है। आय डबल होने की बात तो बहुत दूर की है। वहीं दस बीघे में लहसुन की खेती करने वाले एक किसान ने बताया कि जिसकी कीमत सौ से एक सौ बीस रुपये प्रति किलो मिलनी चाहिए, वो उन्हें आठ रुपये में बेचनी पड़ रही है। वहीं उन्होंने कहा कि अगले साल पचास बीघे में लहसुन लगवाऊंगा, लेकिन अब दाम की स्थिति देखकर इसकी खेती ना करने का उन्होंने फैसला किया है। वहीं बता दें कि किसान ने यह भी कहा कि दस बीघे की खेती में अपनी मेहनत लेकर करीब तीन दशमलव पाँच से चार लाख रुपए तक की लागत आती है। आमतौर पर एक बीघे में बीस क्विंटल उत्पादन होता है, लेकिन इस साल चौदह से पंद्रह क्विंटल ही हुआ है, क्योंकि फसल बेमौसम बारिश की चपेट में थी। पहले प्रकृति ने किसान को चोट पहुंचा पहुंचाई और जब फसल तैयार हो गई तो सरकारी नीतियों ने रही सही कस कसर भी पूरी कर दी। इसका दाम कम से कम आठ से बारह हजार रुपये प्रति क्विंटल हो तब जाकर किसानों को लाभ होगा। लेकिन बता दें कि उन्होंने कहा हम तो पाँच सौ से आठ सौ के रेट पर इसे बेच रहे हैं। वहीं दस बीघे में एक सौ पचास क्विंटल लहसुन पैदा हुआ है, जिसका आठ सौ रुपये के भाव से एक लाख बीस हजार रुपये हुआ। ऐसे में घाटे का अंदाजा आप खुद लगाइए। इनकम बढ़ने और डबल होने की बात तो छोड़ ही दीजिए। इसलिए कुछ किसानों ने अपने खेत में ही ट्रैक्टर चलवा दिया। स्टोरेज का इंतजाम सभी के पास नहीं है, इसलिए किसानों को नुकसान सहकर फसल बेचनी पड़ती है। कोई शुद्ध लेने वाला भी नहीं है। वहीं बता दें कि सरकार लहसुन को भी MSP के दायरे में ले आए। वैज्ञानिकों वैज्ञानिक तरीकों से लागत पर मुनाफा तय करके इसका न्यूनतम दाम तय करे और खरीद की गारंटी दे, वरना किसान बर्बाद हो जाएंगे। वहीं किसान का ये भी कहना है कि पिछले साल उन्होंने एक सौ बीस प्रति किलो तक के दाम पर लहसुन बेचा था। इस साल भी दस से बारह हज़ार रुपये प्रति क्विंटल तक के रेट का अनुमान था। वहीं उज्जैन में सोलह हज़ार रुपये प्रति क्विंटल के रेट पर दस क्विंटल बीज खरीद कर लगाया गया था, लेकिन इस साल बीज का रेट भी नहीं निकला, मेहनत भी बेकार गई। वहीं किसान ने यह भी कहा कि export न होने की वजह से दाम इतने कम हो गए। उधर किसान महापंचायत के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने भी कहा कि export न होने की वजह से इस साल लहसुन उत्पादक किसान को भारी नुकसान हो रहा है। वहीं रायसेन जिले के एक किसान ने बताया कि उन्होंने सात एकड़ में लहसुन की खेती की थी और इस वक्त पाँच लाख रुपए के शुद्ध घाटे में है। रायसेन से एक ट्रक लहसुन लेकर नीमच बेचने गए थे। कुल पिछहत्तर हजार रुपए की बिक्री हुई, जिसमें से बत्तीस हजार रुपये ट्रक का किराया लग गया। वहीं बता दें कि किसान ने यह भी कहा कि उन्होंने तीन सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल यानी तीन दशमलव पाँच रुपये प्रति किलो के रेट पर लहसुन बेचा है। जितना लहसुन नहीं बिका उसे मंडी में ही छोड़ आ गए, क्योंकि उसे वापस ले आने का किराया भी उनके पास नहीं बचा। वहीं व्यापारियों और सरकारी अधिकारियों की मिली भगत से किसान पिस रहे हैं। लहसुन भी MSP के दायरे में लाया जाए, वरना किसानों को नुकसान के अलावा कुछ नहीं मिलेगा। किसानों का कहना है कि लहसुन का export नहीं हो रहा है, इसलिए दाम में इतनी गिरावट आई है। लेकिन केंद्रीय कृषि मंत्रालय के आंकड़े बताते हैं कि इस साल बुआई और उत्पादन दोनों में भारी उछाल है। ऐसे में आवक ज़्यादा होने की वजह से ऐसी दिक्कत हो सकती है। साल दो हज़ार बीस इक्कीस में देश में बता दें तीन लाख बानवे हज़ार हेक्टेयर में लहसुन की खेती हुई थी, जो दो हज़ार इक्कीस बाईस में बढ़कर चार लाख एक हज़ार हेक्टेयर हो गई, यानी कि रिकॉर्ड नौ हज़ार हेक्टेयर का इजाफा हुआ है। उत्पादन की बात करें तो यह एक साल में ही बता दें सतासी हज़ार मीट्रिक टन बढ़ गया है। साल दो साल दो हज़ार बीस इक्कीस में नब्बे हज़ार मीट्रिक टन लहसुन का उत्पादन हुआ था, जबकि दो हज़ार इक्कीस बाईस में बत्तीस बत्तीस लाख सतहत्तर हज़ार मीट्रिक टन का उत्पादन हुआ। ऐसे में मंडियों में आवक बढ़ गई है। दाम में भारी गिरावट की एक वजह ये भी हो सकती है। Bureau report, Market Times T V.